श्री गणिशाय नम्हा उत्पन्ना एकादशी व्रत कथा से कहिए ऐसा सुनकर भगवान श्री कृष्ण ने कहा है युदिश्टर सबसे पहले हिमंत रुतु के मार्गशिश महार में कृष्ण पक्ष की एकादशी का व्रत करना चाहिए दश्मी की शाम को दातुन करनी चाहिए और रात को भोजन नहीं करना चाहिए एकादशी को दीप नैवेद से भगवान का पूजन करना चाहिए रात को दीप दान करना चाहिए ये सभी सतकर्म भक्ती पूर्वक करने चाहिए रातरी में जागरण करते हुए श्री हरी का नाम जब करना चाहिए तथा किसी भी प्रकार के भोग, विलास या स्त्रीप प्रसंग से सर्वथा दूर रहना चाहिए। रिजे में शुद्ध एंसात्विक विचारों को ही स्थान देना चाहिए। एकादशी के दिन शुद्धा पूर्वक भ्रामणों को दान दक्षिना देनी चाहिए और उनसे अपनी गलतियों की शमा मांगनी चाहिए। धान्मिक जनों को शुकल और प्रिश्न पक्ष की दोनों एकादशीयों को एक समान समझना चाहिए। उनमें भेद भाव उचित नहीं है। इस विधी के अनुसार जो मनिश एकादशी के व्रत करते हैं उनको शंकोद्धार तीर एवन दर्शन करने से जो पुनिय मिलता है वह एकादशी व्रत के पुनिय के सोलवे भाग के बराबर भी नहीं है। हे पांडूश्रेष्ट व्यतिपात योग में संक्रांती में तथा चंद्र सूर्य ग्रहन में दान देने से और कुरुक्षेत्र में सनान करने से जो पुन करने से मिलता है उस से दस गुना अधिक पुनिय एकादशी का व्रत करने से मिलता है। मानसाहार तथा अनि निरामिष भोजन एकादशी के व्रत में सर्वता वर्जित है। एकादशी व्रत का फल हजार यग्यों से भी अधिक है। ऐसा सुनकर युदिष्टर ने कहा हे भगवान आपने इस एकादशी के पुनियों को अनेक तीर्तों के पुनियों से श्रेष्ट तथा पवित्र क्यों बतलाया है। यह सब आप विस्तार पूर्वक कहिए। भगवान श्रीकृष्ण बोले, हे कुन्ती पुत्र सत्युग में एक महा भयंकर दैत्य हुआ था, उसका नाम मूर्थ था, उस दैत्य ने इंद्र आदी देवताओं पर विजय प्रात कर उन्हें उनके पत से चुत कर दिया, तब देविंद्र ने शंकर भगवान से प्रात अन्य देवताओं की तो बात ही क्या है, अथा, हे देवादी देव, आप कृपा कर इस महान दुख से छूटने का उपाय बतलाईए, तब शंकर भगवान ने कहा, हे देविंद्र, आप विश्नु भगवान के पास जाईए, मधुकैटप का संभार करने वाले श्रीहरी दे देवता, महादेव जी के आदेश अनुसार शीर सागर गए, जहां पर भगवान विश्नु शे शया पर विराजमान थे, भगवान विश्नु के समक्ष पस्तित होकर सभी देवताओं सहित इंद्र ने उनकी स्तुती की, हे देवादी देव, आप स्तुती करने योग्य है, आपको बारंबर प्रणाम है, हे देटियों के समहारत, आप हमारी रक्षा करे, हे जगनात, हम समस्त देवगन, देटियों से भैबीत होकर आपकी शरण में आए है, इस समय देटियों ने हमें स्वर्ख से निकाल दिया है, और हम सब देवता, बड़ी ही दैनी स्तिती में प कौन सा देटि है, जिसने देवताओं को जीत लिया है, तुम सभी देवगन किसके भैसे प्रित्वी लोग में भटक रहे हो, क्या वह असुर इतना बलवान है, जिसने इंद्र सहीत सभी देव को जीत लिया है, तुम निर्वे होकर मुझे सब कुछ बताओ, भगवान के उन अगरी में निवास करता है, जिसने अपने बल से समत विश्व को जीत लिया है, और सब देवताओं को देवलोग से निकाल कर अपने दैत्यकुल के असुरूं को इंद्र, अगनी, यम, वरुन, चंद्रमा, आदी लोगपाल बना दिया है, वह स्वयम सूर्य बनकर विश्व भगवान बोले, देवताओं, मैं तुमारे शत्रू का शिकर ही समहार करूंगा, मुझे तुरंत ही चंद्रवती नगरी में ले चलिये, इस प्रकार भगवान विश्व देवताओं के साथ चल दिये, उधर दैतियराज मूर ने अपने तेज से जान लिया था कि श संख्य दानव अनेक अस्त्रों शस्त्रों को धारण कर देवताओं से युद करने लगे, परन्तु देवताओं के मन में तो पहले ही भय समाया हुआ था, वह अधिक देर तक देत्यों के सामने ना टिक सके और भाग खड़े हुए, तब भगवान विश्व स्वयम युद भ इस युद में अनेक दानव सदेव के लिए मृत्यों की गोद में सो गए, परन्तु देत्यों का राजा मूर भगवान के साथ निश्चल भाव से युद करता रहा, उसका तो जैसे अभी बाल भी बांका नहीं हुआ था, वह बिलकुल बेखोफ होकर युद्रत था, भगव में मल युद करने लगे, भगवान विश्चनु उस देत्यों से देताओं के लिए सहसर वर्ष तक युद करते रहे, परन्तु उस देत्यों को ना जीत सके, अन्त में भगवान शान्त होकर विश्राम करने की इच्छा से बदरिका आश्रम सित 38 कोस लंबी एक द्वार वाल हें वती नाम की एक गुफा में प्रवेश कर गए, हें युदिष्टर उन्होंने उस गुफा में शैन किया, वाद दैत्य भी उनके पीछे पीछे चला आया था, तब श्री विश्चनु भगवान को सोते वे दे कर वह उन्हें मानने को तयार हो गया, उसका खयाल था कि मैं आज अपने चिर्शत्रू को मार कर हमेशा हमेशा के लिए निश्कंटक हो जाऊंगा, किन्तु उसकी वह इच्छा पूर ना हो सकी, क्योंकि उसी समय भगवान विश्चनु की धे से दिव्य वस्तर धारन किये एक अत्यन सुन्दर कन्या उत्पन हुई, और दैत्य को ललका आतार युद करता रहा, कुछ समय बीतने पर उस कन्याने क्रोध में आकर उस दैती के अस्षत्रों के तुकडे तुकडे कर दिये, उसका रत तोड डाला, तब तो उस दैती को बड़ा ही क्रोध आया, और सारी मर्यादाएं भंग करके वह उससे मल्युद करने लगा, उस कन असुर उसका ऐसा दुखद अंत देखकर भेवित होकर पाता लोग को चले गए, जब भगवान विश्णु की निद्रा तूटी, तो उस दैती को मरा देखकर उन्हें अत्यंत आश्चरी हुआ, और वे सोचने लगे कि इस महावली दैती को किसने मारा है, तब वह कनिया अत्यंत प्रसन हूँ, इसे मार कर तूने तीनों लोकों के देवताओं को सुखी किया है, इसलिए तू अपनी इच्छा नुसार वर्दान मांग, मैं तेरी हर इच्छा को पून करूंगा, कनिया बोली, हे जगदीश्वर, मुझे ये वर्दान दीजिये, कि जो भी प्राण भक्ति पूर्वत मेरे व्रत को करे, वे निश्चे ही विश्णु लोक को प्राप्त करे, जो मनिश मेरे दिन ततरातरी को एक बार भोजन करे, वह धन धानी से भरपूर रहे, कृपा करके मुझे ऐसा वर्दान दीजिये, भगवान विश्णु बोले, हे कल्यानी, ऐसा ही हो और क्योंकि तू मेरे अंश से उत्पन हुई है, इसलिए संसार में तुझे उत्पना एकदशी के नाम से जाना जाएगा, तथा जो मनुश इस दिन व्रत करेंगे, उनके समस्त पाप जड़ से नश्ट हो जाएंगे, और अंत मेवे मुक्ति को प्राप्त करेंगे, तू मेर अब तीज, अश्टमी, नवमी और चौदत से भी अधिक प्रिय है, तेरे व्रत का फल सब तीरतों के फल से भी महान होगा, यह मेरा सपष्ट कथन है, ऐसा कहकर भगवान उसी स्थान पर अंतरधान हो गए, एकदशी भी भगवान के उतम वचनों को सुनकर प्रस्न हुई, भगवान श्री कृष्ण बोले, हे पांडू नंदन, एकदशी के व्रत का फल सबी व्रतों बहर सबी तीरतों के फल से श्रेष्ट है, एकदशी व्रत करने वाले मनिश्यों के शत्रों को मैं समूल नश्ट कर देता हूँ, और व्रत करने वाले को मोक्ष प्रदान करता जो भी विग्न बाधाएं होती है, मैं उन्हें भी दूर कर देता हूँ। सात्परी ये है कि मुझे अतिंद प्रिय एकादशी के व्रत को करने वाले प्राणी सभी और से निर्भय और सुकी होकर अंत में मोक्ष का अधिकारी होता है। हे युदिष्टर, यह मैंने तुम्हें एकादशी की उत्पती के विशे में बतलाया है। एकादशी व्रत समस्थ पापों को निष्ट करने और सिद्धी को देने वाला है। उत्तम मनुष्यों को दोनों पक्षों के एकादशीों को समान समझना चाहिए। उनमें भेदभाव मानना उचित नहीं है। जो मनुष्य एकादशी महात्मे का अश्रवन वा पठन करेंगे, वे अश्मेद यक्यर समान फल प्राप्त करेंगे। यह मेरा सत्य वचन है। इसमें किसी प्रकार का संशन नहीं है। एक बार प्रेम से बोलिये राधे राधे ओम नमो भगवते वासु देवाय नम्हा। बोलिये श्री हरी लक्षमी जी की जै। बोलिये श्री विश्नु भगवान की जै।